अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। एक सोसाइटी के हवाले से मैंने रिसेंटली एक वीडियो पोस्ट की थी जिसमें मैंने पांच की पॉइंट्स के हवाले से एक्सप्लेन किया था कि जो पांच की पॉइंट्स होते हैं किसी भी सोसाइटी के हवाले से, वो सोसाइटी की ग्रोथ में कितने क्रेडेंशियल्स उनके होते हैं, कितना ज़्यादा की रोल प्ले करते हैं, वो पांच की पॉइंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, उसके हवाले से जो पहला की पॉइंट है उसकी डिटेल एक्सप्लेन करूंगा। बाय the way जो पांच की पॉइंट्स थे वो ये थे कि नंबर वन इज़ कि what is the location of society, number two is who is the developer of society, number three was what were the launch prices in that certain society, number four is कि what are the current prices in that certain society, and number five is कि what is the current status of development in that certain society. अब जो पहला पॉइंट है उस पूरी वीडियो का, किसी भी सोसाइटी में आपने इन्वेस्टमेंट करनी हो या end user point of view से देखते हो तो जो पहला पॉइंट होता है वो लोकेशन का। तो लोकेशन का जो पॉइंट है वो सबसे अहम होता है। वो किस लिए अहम होता है कि there are three things in real estate which are really important. Number one is location, number two is location, number three is location. अब इन तीनों पॉइंट्स को देखा जाए अगर तो सबसे पहला पॉइंट जो है वो लोकेशन के हवाले से डिटेल्स इख्तियार कर जाता है, ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। तो सबसे पहला पॉइंट हम लोकेशन की बात करते हैं। लोकेशन है जी nova city की सोसाइटी के हवाले से इस ये जो लोकेशन वाली पॉइंट है सबसे अहम है, वो इसलिए कि nova city की जो लोकेशन है वो न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की प्रीमिसेस में है। न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की अगर आप कश्मीर हाईवे, जिसका नया नाम है श्रीनगर हाईवे, इससे ट्रैवल करते हैं towards new Islamabad international airport, तो इस न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की एग्जैक्ट नॉर्थ साइड पर nova city वाक़ है। अगर हम बात करें नॉर्थ साइड के अलावा इसकी अपोजिट साइड पर साउथ साइड पर एयरपोर्ट की, तो साउथ साइड पर जो सोसाइटीज़ हैं उनका नाम है top city and Mumtaz city. Location wise जो सोसाइटी की लोकेशन है इंतहाई प्राइम लोकेशन है। वो किस लिहाज से प्राइम है मैं आपको वो एक्सप्लेन करता हूँ। नंबर वन के लिए nova city का जो अपना मेन गेट है, मेन एंट्रेंस गेट है, जिसके हवाले से nova city की जो मैनेजमेंट है ऑलरेडी गवर्नमेंट को काफ़ी हद तक अपने ड्यूज़ भी क्लियर कर चुकी है। मेन nova city की सी पैक रूट पे interchange के लिए वो main CPEC route D I Khan Hakla motorway के ऊपर है। अब D I Khan Hakla motorway already operational है और ये सी पैक का जो है इंतहाई अहम रूट है, जो सी पैक कार्गो जोन के साथ न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट के साथ तकरीबन अराउंड ट्वेंटी एट थाउजेंड कनाल का एरिया है सी पैक कार्गो जोन, यानी चाइना से जितनी भी इन्वेंट्री अपने एक्सपोर्ट करनी होगी टुवर्ड्स अदर कंट्रीज़, तो वो जब सी पैक रूट से ट्रैवल करके लाएंगे इसी रोड से गुजर के वो न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट के पास आएगी और यहाँ से फिर जो मटेरियल बाय एयर सप्लाई करने वाला होगा वो बाय एयर जाएगा और जो बाय रोड सप्लाई करने होगा वो आगे इसी रास्ते से ग्वादर तक जाएगा। ये सी पैक रूट की अहमियत है। अब सी पैक रूट पे अगर nova city का अपना ज़ाती interchange होगा जब, तो उस लिहाज से nova city काफ़ी ज़्यादा अहमियत का हामिल होगा कि लेफ़्ट साइड से राइट साइड से अगर कोई भी इंडिविजुअल अगर सी पैक रूट पे जाता है तो बड़ा ईजिली एक्सेस ले सकते हैं towards Nova City main entrance gate. ये तो लोकेशन का हो गया पहला पॉइंट कि लोकेशन का पहला पॉइंट जो है वो सी पैक इंटरचेंज के, सी पैक रूट के ऊपर प्रॉपर इंटरचेंज होगा इसका, जिसकी वजह से nova city की अहमियत काफ़ी ज़्यादा है इन टर्म्स ऑफ that. अब बात करते हैं सेकंड की पॉइंट की। सेकंड की पॉइंट, अगर आप लेट से डाउनटाउन इस्लामाबाद के रेजिडेंट हैं या डाउनटाउन इस्लामाबाद में आप जॉब करते हैं, सदर रावलपिंडी में जॉब करते हैं, या आप यहाँ के रेजिडेंट हैं और आपने उस तरफ ट्रैवल करना हो, कम्यूट करना हो, तो आपके लिए क्या ऑप्शंस हैं? ट्रैवल और कम्यूट करने के लिए सबसे पहला ऑप्शन आता है, अगर आपके पास अपनी गाड़ी या बाइक मौजूद है तो आप via Srinagar highway easy access ले सकते हैं कि इसके नॉर्थ साइड पे जो मैंने बताया कि सी पैक रूट है nova city की, साउथ साइड पे इसके टॉप सिटी और मुमताज़ सिटी है। अब वहाँ तक श्रीनगर हाईवे प्रॉपर ऑपरेशनल है और वहाँ तक आप प्रॉपरली एक्सेस ले सकते हैं। अगर आपके पास अपनी कन्वेंस अवेलेबल है तो आप इजीली वहाँ तक एक्सेस ले सकते हैं। अब nova city की अच्छी बात यह कि इनका फ्रंट वहाँ पे, तो बैक साइड से इसको श्रीनगर हाईवे से कनेक्ट करने की तैयारियाँ की जा रही हैं, जिसकी लैंड प्रोक्योर की जा रही है और आने वाले दिनों में होपफुली इस वक्त जो करंट प्रोक्योर लैंड है that is around twenty thousand kanal, और इसके आसपास जब बाकी लैंड प्रोक्योर हो जाएगी तो उसको जब श्रीनगर हाईवे से कनेक्टिविटी मिल जाएगी तो बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव रोल हो जाएगा nova city का in terms of Pakistani real estate market. यहाँ रावलपिंडी इस्लामाबाद के अगर डोमेन की बात करें तो इसमें बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट इसका हो जाएगा। पहला पॉजिटिव इंपैक्ट ये कि इसका सी पैक रूट पे अपना मेन इंटरचेंज होगा। अब जो लोकल रेजिडेंट्स हैं यहाँ के रावलपिंडी इस्लामाबाद के, उनको डाउनटाउन कम्यूट के लिए बड़ा जो ईजी एक्सेस मिल जाएगा वो है श्रीनगर हाईवे का एक्सेस, बड़ा ईजिली एक्सेस ले सकते हैं, या सदर से जीटी रोड के थ्रू जी थर्टीन, जी थर्टीन से आप कश्मीर हाईवे अगेन, कश्मीर हाईवे से ईजी एक्सेस बन जाएगा nova city का। अब थर्ड वो इंडिविजुअल्स हैं जो जॉब होल्डर हैं, उनके पास अपनी गाड़ी या अपनी बाइक अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिर भी उनका डेली बेस पे डाउनटाउन कम्यूट जो है वो कंपल्शन है, उनके लिए पॉसिबल है कि वो सरकारी मुलाजिम हों, डेली बेस पे दफ्तर का आना जाना, क्या वो ऐसी जगह पे अफोर्ड करते हैं रहना या ऐसी जगह पे प्लॉट लेना अफोर्ड करते हैं? इवन तो प्लॉट्स जो हैं बहुत फीजिबल हैं। यहाँ पे जो बाकी सोसाइटीज़ हैं, टॉप सिटी कर लें, मुमताज़ सिटी कर लें या सराउंडिंग में जो बाकी सोसाइटीज़ हैं, वहाँ पर जो इस वक्त जो करंट रेट्स हैं वो दस से बारह लाख पर मरला हैं या पंद्रह लाख पर मरला है, यानी कि जितना यहाँ पे पाँच मरले का प्लॉट है वहाँ पे एक मरले का शायद प्राइस हो। बाकी सोसाइटीज़ में जो डेवलप्ड सोसाइटीज़ हैं, जो ऑलरेडी पोजेशनेबल हैं, जो दस साल पहले इसी रेट पे दस से पंद्रह लाख आपको कनाल का प्लॉट मिलता था, आज आप प्राइस चेक करें तो आपको एटलीस्ट उससे थ्री हंड्रेड टाइम जो है, थ्री थाउजेंड टाइम्स जो है उससे ज़्यादा प्राइस मिलती है उन्हीं सोसाइटीज़ में। तो अब जिन लोगों ने डेली बेस पे कम्यूट करना हो लेकिन अपने पास उनके पास गाड़ी भी अवेलेबल नहीं है, बाइक भी अवेलेबल नहीं है, तो उनके पास क्या ऑप्शन है? अब उसके लिए सबसे जो सबसे अच्छा ऑप्शन है वो बनता है बीआरटी का ऑप्शन, या आम ज़ुबान में कहा जाए तो रैपिड बस सर्विस, या इससे आसान अल्फाज में मेट्रो बस सर्विस जो है वो न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट तक ऑपरेशनल हो चुकी है। अब न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट तक अगर मेट्रो ऑपरेशनल है तो मेट्रो की वजह से जो डाउनटाउन कम्यूट है किसी भी मेंबर का, अब लेट से आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपकी जॉब है सेक्रेटरीट में, आप ब्लू एरिया के साथ सेक्टर जी फाइव जी सिक्स में आना चाहते हैं डेली बेस पे, तो आप ईजिली ब्लू एरिया जो डी चौक है वहाँ तक ट्वेंटी रुपीज़ देकर आप डेली बेस पे कम्यूट कर सकते हैं एक साइड का। टू साइड कम्यूट आपका फोर्टी रुपीज़ का बन गया। अब ये फोर्टी रुपीज़ में डेली बेस पे nova city का जो कम्यूट है वो क्यों फिजिबल है? क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से ऑलरेडी वहाँ पे मेट्रो बस सर्विस अवेलेबल है। मेट्रो बस सर्विस अवेलेबल होने की वजह से वहाँ पे बड़ा ईजिली कम्यूट हो सकता है इस्लामाबाद की तरफ, जी सिक्स की तरफ। लेट से कोई इंडिविजुअल ट्रैवल करता है, उसने रावलपिंडी सदर में उसका काम है या सदर में रेजिडेंट है या रिश्तेदार रहते हैं, कोई भी काम है, लेकिन डेली बेस ना सही तो हफ्ते में एक या दो दफ़ा या तीन दफ़ा आना जाना है। वैसे डिस्टेंस ज़्यादा बनता है, ओवरऑल डिस्टेंस देखा जाए तो ज़्यादा बनता है, लेकिन मेट्रो बस सर्विस की वजह से आप ईजिली ट्वेंटी रुपीज़ देकर बड़ा ईजिली कम्यूट कर सकते हैं रावलपिंडी सदर, सिक्स रोड, चांदनी चौक, कमेटी चौक इस साइड पर। और अगर आप इस्लामाबाद की बात करें तो आप ईजिली कम्यूट कर सकते हैं towards blue area, Kashmir highway, G six, G nine, और ये बड़ा ईजिली कम्यूट जो है इसकी वजह से पॉसिबल है। तो तीन साइडें जो मैंने बता दी हैं। सबसे पहले नॉर्थ साइड पे जिनके पास अपनी गाड़ियां हैं और अब लोग ट्रैवल करना चाहते हैं या जिनकी अपनी फैमिली की लिविंग जो है वो पाकिस्तान की नॉर्दर्न साइड पे है, या आप कह लें के पी के बेल्ट में है, या पर जो हज़ारा बेल्ट है उसमें है, तो उन लोगों के लिए तो वैसे डायरेक्ट कम्यूट अवेलेबल है from C pack route. Number two, जो लोग रेजिडेंट्स हैं पंजाब के या इस साइड से आना जाना चाहते हैं तो उनके लिए बड़ा ईजिली डायरेक्ट एक्सेस है फ्रॉम एम टू मोटरवे, और एम टू मोटरवे से वाया श्रीनगर हाईवे आप डायरेक्ट एक्सेस भी nova city में ले सकते हैं। थर्ड is के जो लोग रेजिडेंट हैं लोकल, यानी रावलपिंडी इस्लामाबाद के लोकल रेजिडेंट्स हैं और उनको ईजी कम्यूट के लिए डेली बेस पर ट्रैवल करना है। जो दूसरे मैंने पहले तो एक्सप्लेन किए हैं वो है कि जिनका often like once a month और ट्वाइस अ मंथ वो ट्रैवल होगा। जिनका डेली बेस पे कम्यूट है, डेली बेस पे आना जाना है और उन्होंने डेली बेस पे उस तरफ ट्रैवल करना है, तो उनके लिए बड़ा इजी कम्यूट अवेलेबल होगा वाया मेट्रो बस सर्विस, आप इजी एक्सेस ले सकते हैं। ये रीज़न है कि nova city की लोकेशन को अपने लिहाज से काफ़ी ज़्यादा प्राइम एडवांटेज हासिल है। ये प्राइम एडवांटेज जो है nova city की लोकेशन को इसलिए भी अहम बनाता है कि nova city की जो प्राइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा फिजिबल हैं। आज की डेट में अगर बात की जाए तो प्री लॉन्च डेट में पाँच मरला का जो प्लॉट है वो उन्नीस लाख पचानवे हज़ार रुपये का, अगर इसकी लॉन्च डेट की बात की जाए तो वो बनता है सत्ताईस लाख पचास हज़ार रुपये। तो जो भी इंडिविजुअल, ये इंक्लूडिंग डेवलपमेंट चार्जेस हैं। और इससे भी हट के बात है कि nova city की मैनेजमेंट की अब कॉन्फिडेंस के लेवल देखें, they said कि seventy five percent of the principal amount आप पे करें और बाकी जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है पोजेशन पे पे कर लें। लाइक इतने कॉन्फिडेंट है, they have delivered new city Wah Cantt in the past, और उनका अपना एक कॉन्फिडेंस है, अपना एक रिकॉर्ड है डिलीवरेंस का। They are so much confident, they they said कि आप ट्वेंटी फाइव परसेंट अमाउंट अपने पास रखें, जब पोजेशन लें तब आप हैंड ओवर अपना प्रिंसिपल अमाउंट जो बाकी वो पे कर दें, जिसकी वजह से आप इस बात सोसाइटी पे काफ़ी एक यकीन की सूरत हाल बनती है कि इस सोसाइटी का फ्यूचर आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, क्योंकि ये एयरपोर्ट की सराउंडिंग में इस फिजिबल रेट पे, जहाँ पे एक मरला का रेट इस टाइम दस से पंद्रह लाख रुपया है, वहाँ पे आपको बीस मरले का पाँच मरले का प्लॉट मिलता है। और अगर हम दस मरला की बात करें तो उसकी प्राइसेस भी इसी लिहाज से प्री लॉन्च रेट्स में साढ़े सैंतीस लाख, और कनाल की अगर बात करें तो seventy two point five lakh rupees बहुत ही फिजिबल प्राइस हैं। ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट देख के आप अपने प्लॉट बुक कर सकते हैं। So viewers, this was it from today. अगर आपको nova city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो हमारी वेबसाइट पर राब्ता करें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको मुझसे बात करनी हो डायरेक्टली या कोई मालूमात चाहिए हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर जो आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है उस पर राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।